ही नुश्वार दोस्तों आप सभी काईगा और नहीं इंट्रेस्टिंग वीडियो में स्वागत है तो आज की वीडियो यहां पे है यार मियो आई 10 की जो लेटेस ग्लोबल नाइटली बीटा अपडेट आई है हमारे रेड्मी नोट 6 प्रो के लिए रेड्मी नोट 5 प्रो के लिए अल्रेडी आगी थी उसका लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन उपर दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में और आई बडन में भी उसके भी मैंने फुल रिवीव वीडियो आपको अल्रेडी बना के बता दी है आप जाके इसको चेक आउट कर सकत हो तो इस चैनल को सच्राइब कर लेना साधी साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आभी तक आपने वीडियो को लाइक भी नहीं करा कर दो यहां पर देख सकते हो यह लाइनी बीटा रूम आपकी 911 14 की देखने को मिल जाती है जो की лиटेस्ट है लिंक आपको इसक देखने को नहीं मिलेगा तो पाइक अपडेट के लिए भी थोड़ा और इंतिजार करना होगा I think तो चलिए मैं आपको यहाँ पर जल्दी दिखा दूँगा कि आपको क्या नया फीचर देखने को मिल सकता है इसके अंदर और जो जो मिलेगा आगे अगर कुछ और एस्टा मिलता है तो उसके बारे में मैं आपको जल्दी ही बता दूँगा अब यहाँ पर मैंने नोट डाउन करके रखे हैं कुछ फीचर कुछ फीचर आपको नोट 5 प्रो में भी सेम मिलते हैं लेकिन आपको बता हुए कैमरा में थोड़े बहुत यहाँ पर चेंजिस रहते हैं और काफी साधा अलग लोन का आपको देखने को मिल जाता है जो कि बहुत ही अच्छे से अपडेट में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा तो अगर आपने अपडेट नहीं करा है तो आप कर सकते हो लिंक में आपको नेचर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप जाके उसको डाउंडोड कर लो और सिंपली अपडेट में कर लो और आपका भी यहाँ पर मी कैलकुलेटर एप अपडेट हो जाएगा उसके बाद बात करें तो मी कम्यूटी अप भी आपको देखने को मिलता है जिसमें अपडेट आपको 4.0 की देखने को मिलेगी latest update है जिसको update करने के बाद आपको यहाँ पे community थोड़ी change देखेगी आप देख सकते हो यहाँ पे all new horizontal pages देखेंगे उसके लावा आपको यहाँ पे जो पूरा home page है इसको भी optimize channel होने कर रहा है तो update करने के बाद आपको काफी अच्छी तरीके से यहाँ पे पूरा change देखने को मिलेगा तो यहाँ पे मैं आपको update कर लेता हूँ उसके बाद मैं पूरा आपको दिखा देता हूँ कि क्या-का changes देखने को मिलते हैं तो me community app में आप देख सकते हो इस तरीके से आपको change मिलेगा feed का मिल जाएगा यहाँ पे जहाँ पे आप following का भी पूरा देख सकते हो वीडियो का यहाँ पे एक नया section यहनों ने add कर दिया तो इस तरीके से आप जाके देख सकते हो me community 4.0 जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी अगर आप update करना चाहो तो आप update कर सकते हो Google Play Store पे भी update मिल जाएगी यह आपको यहाँ से download करना है तो उससे भी आप यहाँ पे कर सकते हो तो आप देख सकते हो यह Google Play Store पे update है तो मैं यहाँ पे इसको update कर लूँगा तो आप भी अगर चाहो तो update कर सकते हो साथी साथ यह video Redmi Note 5 Pro से record हो रही है क्योंकि Note 5 Pro में degrade करते रहे है तो यहाँ पे आप देख पाऊगे यह update होगा है में community इसमें आप इस तरीके से देख पाएंगे कि आपको नए यहाँ यहाँ पे version देखने को मल जाएंगे कोई Q&A, MIUI, Activity, Gallery और Tech वीडियो इस तरीके से आप देख सकते हो जिसको नया तरीका इन्होंने revamp करके आपको यहाँ पे home screen दी है तो यह चीज आपको यहाँ पे अच्छी नई देखने को मल जाती है तो आप चाहो तो इसको आप update कर सकते हो अगली तरफ चलने तो अब हम देख पाएंगे कि check PNR option remove हो गया है app vault से तो यहाँ पे आप देख पाऊगे कि पिछले अपडेट में आपको check PNR का option आ रहा था तो यह check PNR का option Redmi Note 5 Pro से हटा दिया है Redmi Note 6 Pro में है और Redmi Note 5 Pro में हटा दिया है तो यह पता नहीं क्या हो रहा है Redmi Note 6 Pro में यह तो यह development बंद कर दी है यह Redmi Note 5 Pro में अब features को हटा रहे है तो यह दो चीज हो सकती है इसमें आपको दिखा रहा है लेकिन Redmi Note 5 Pro में इन्होंने हटा दिया है साथी साथ Redmi Note 5 Pro में यहाँ पर जो date है यह January के बाद date आने लगी है 15 जो की Redmi Note 6 Pro में उन्होंने नहीं चेंज करी है तो यह चीज है यार I don't think की Redmi Note 6 Pro में जल्दी ही development शुरू होगा बहुत ही time लग रहा है और अगर आपने पाई वाली list भी देखे होगी जो बहुत सारे YouTubers ने डाली है चाइना में चाइना यूटूब चाइना बीटा की तो उसमें भी आपको Redmi Note 6 Pro नहीं दिखता है सिर्फ Redmi 6 Pro ही देखने को मलता है जिसमें डीड दी गई है तो पदा नहीं आगे चलके पदा चलेगा तो यहां पर देख सकते हैं Swipe up to go to me browser तो यहां पर Swipe up करोगे तो आपको direct me browser में ही ले जा रहा है इसमें भी अभी तक Google कर नहीं दिखाया है तो एक चीज यह भी आपको बहुत ही खराब देखने को मलती है उसके लाब आप Fast Charging आइकन Now in Normal Charger तो अगर आप चारजिंग करते हो और अगर आपने Fast Charging करी है तो आपको उपर देखने को मलता होगा यह एक आइकन देखने को मल जाता है उपर जिससे आपको दिखा देता है कि आपको यह Fast Charging हो रही है कि Slow Charging हो रही है तो यह चीज़ को आप इन्होंने Bug में कर दिया है कि अगर आप यहाँ पर Fast Charging भी करोगे तो तब भी आपको वो आइकन दिखाएगा Slow Charging भी करोगे तब भी आपको वो आइकन दिखाएगा तो यह चीज़ एक Bug हो गई है अभी तक पता नहीं आपको यहाँ पर देखने को मल जाएगा लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा बहुत सारे लोग जाइगा तो अब यहाँ पर जाओ जाओ उसके लाव चलते हैं जो यह नया फीचर है ब्लर लेवल चेंज का जो की से fredmi note 6 pro में ही आपको देखने को मलता है तो अगर आप portrait mode में कोई भी pick click करते हैं जैसे कि मैं आपको यहाँ पर click करके एक दिखाऊं तो जैसे कि यहाँ पर मैं एक pick पर इसको click करता हूँ तो उसके लाबाद जब आप यहाँ पर देखते तो यह कि blur level change होने का आपको option देखने को मलता था जब आप इधर जाओगे और यहाँ पर तो अभी आपको middle में देखने को मलता है तो यह 3 इस तो आपको पहले ही देखने को मल गई थी लेकिन उसके बाद आप इसमें tap करोगे और tap करने के बाद आप blur level देखोगे तो यह चीज आपको यहाँ पर change देखने को मल जाएगी जो की blur level change करने का trial आपको अब पूरा focal length में दिखाता है कि F 3.2, 9.0 16 तक आपको बूरा हटाने का या 1.01 तक आपको पूरा blur करने का तो यह चीज यहाँ पर इन्होंने नई तरीके से कर दी है जो कि काफी अच्छा है यहाँ पर लग रहा है साथी साल light rails में जाओ गए तो अभी यहाँ पता नहीं क्यों उल्टा हो गया है जो object को इसको light rails से हटाना चाहिए उसको यह यहाँ पर blur कर दे रहा है तो यह चीज काफी बेकार हो गई है आप देख पाऊगे यह object के जिसके अरावर में करना था उसको भी यहाँ पर इन्होंने detect कर लिया है और यह blur level खराब कर दे रहा है studio lighting में जब तक आपका कोई person नहीं रहेगा तब तक यह detect नहीं कर पता है तो इस तरीके से यहाँ पर चल लिए है अगर आप देखो कामरा क्वालिटी तो काफी अची है लेकिन यहाँ पर Note 6 Pro में Note 5 Pro में कामरा क्वालिटी को degrade कर दिया गया है वीडियो में आपको 4K अभी भी नहीं देखने को मिलता है नहीं 60 FPS आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा तो Note 6 Pro में अभी पता नहीं कब development ज़रू होगा और कब आपको यहाँ पर क्या क्या नया feature देखने को मिलेगा यह पता नहीं पता हम बच्चे और theme के लिए अगर आपको theme अची लग रही है और कुछ नहीं आता है तो मैं ज़रूर आपको यहाँ पर बताने के बोरी कोशिश करूँगा मिलता हूँ अपने वीडियो में तब तक लिए जाहिन बने मातरम टेक केर बाई बाई